है एवर्वान अस्सलाम अलेकूम मैं है लुक्मान खान और वेलकम टू थर्ड टॉरियल ऑफ एच्टी एमल सेरीज अपने इस वेज टॉरियल में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप एच्टी एमल की मदद से अपनी वेबसाइब में पिक्चिर्स को कैसे एड कर सकते हैं इनके गेज़ बॉर्डर कैसे क्रेट कर सकते हैं पिक्चिर का साइज का दिया कैसे कर सकते हैं और बैक्ग्राउंड इमज कैसे लगा सकते हैं इसको स्टार्ट करने के लिए आप उसन से पहले एक इमिज चाहिए Guys मैंने ये image अभी Photoshop में ready की है और guys ये मेरे desktop पर website के folder में पड़ी है So मैं अपने इस image को इस्तेमाल करूँगा अपने website में लगाने के लिए First thing you wanna do is open your notepad Guys से पहले मैं अपने standard tags लगाँगा If you watch my previous tutorials Headclose Title Headclose Body So guys अब मैं body में आ चुका हूँ और guys यहां पर मैं अपने image लगा हूँगा So guys image का जो tag होता है वो होता है img image Space अब guys के image को tag तो हमने लगा दी है अब हमने इसको जगा देने के जहां से वो अमारे computer से image को लगाए So SRC SRC stand for source Image source is equal to Guys यह लेखें यहां पर मैं in inverted commas के अंदर अपने image की जगा बताऊंगा यह देखें guys हमारी image जो है वो website के folder में है So मैं rename करूँगा और ctrl c करूँगा Guys इस तरह ctrl v और slash website के folder में जाकर Guys image का नाम है ctrl image और guys इसकी जो file है यह देखें वो है jpeg jpeg file है jpg ctrl v website के folder में जाएगा image.jpg को हम लगाना चाहते हैं और guys इसका इसका बॉर्ड मैं आपको वैसे पहले image लाकर दिखा दूँग file save as desktop index index dot html save save यह देखें guys यह देखें guys उसने इमीज जो है वो वैबसाइट में लगा दी है यहां पर यह मेरा टाइटल है अब guys में आपको इस इमीज के इर्द के बॉर्डर के लिएट करके दिखाता हूँ space guys इस सहरा काम आपने इस ही tag में करना है image के tag में space border is equal to 3 pixels 3px px stand 4 pixels guys इसका size image का width में देता हूँ width is 300px and height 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 300 oops 300px control s and guys यह रखे इसका size आप देख सकते हैं चोटा हो चुका है और इसके के लिए border भी create हो चुका है guys मैं आपको border का size कुछ बड़ा करके दिखाता हूँ 10px 10,4px guys मैं आपको बज बज़रा बज़रा हूँ यह रखें guys अब इसका border border black colored color का है बड़ा हो चुका है इसका difault better contrast color border black ही होता है now guys मैं यह industry detail which is nossa background image मैं दाके दिखाता हूँ this guys गैस बॉडी आप यकाल प्रुविस ट्रोडीनमे भ्यक्रिमिते बताये था के आपने जो inator 10 ऑडोन आपिर करना होता है रपडी ऑफटी कि आपना होता है क्थे बॉडी पूरी के पीछे अपियर होना होता है आपी स्पेस बैखकरणंट एकवाल टू गाइस दुबारा वेबसाइट के फोल्डर में हो जाएगा slash image.jpg ग्लोज यह देखें गाइस यह पूरे उसमे मेरे बैकगराउंड पर यही इमेज कर दी है जैसा के आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा पूरा बैकगराउंड पर उसने यही वाली इमेज बाबर रिपीटिट कर दी है आप गाइद अगर आप गाइद अगर देखें यह जो फाइल है मैं अगर इसको सेव करता हूं वेबसाइट के फोल्डर के अंदर ही तो गाइज मैं यहाँ पर यह नहीं लिखूंगा मैं सिरफ इमेज को वो नहीं दूँगा लोकेशन नहीं बता मोगा कि कि वो उसके पास ही पड़ी है तो वो खोली वहाँ से उठाए चैच करेगा इमेज को So guys don't forget to press subscribe and rate the video, rate, comments and face Thank you for watching, Allah Hafiz